हेलो फ्रेंड्स असलाम अलेकूम कैसे हैं उमीद है सब अच्छे से होंगे तो इस टाइम सुबे का टाइम है और जोहान बहुत दिन से कह रहा था कि ममा पोटाटो कटलेट ले जाओंगे तो मैंने सोचा कि चलो आज बच्छो को खुश कर देते हैं और उन लोग की फरमाईश में आज मैं सुबा बना रही हूँ उन लोग की लैंच में पोटाटो कटल साइब यह कभी कभी बच्चे सुबा सुबा कुछ नया ले जाते हैं और बहुत दिन से भी बोल रहा था कि ममा मैं ले जाओंगे तो मैंने का चलो ठीक है सिंपिल भी है और बहुत जल्दी बन जाती है तो सबसे पहले यहां पर मैंने बेसन लिया दो कप और उसमें नमक ड के लिए भुनाजीरा डाली इनको सही से मैंने इसका बैटर बना लिया और फिर इसमें चीफ से काट करके आलू के डाल दीए जब यह पहले हो जाता है तो इसको में फ्राई कर दी और फ्राई होने के बाद इसमें चाठ मसाला डाल दिया और बच्चों को सौस में लगा करक और अपनी फ्रेंड्स के साथ वही अच्छा लगता था खाने में और आज कल के बच्चों कभी कह दो कि अचार प्राठा ले जाना या सौस प्राठा ले जाना तो फॉरन मूँ बन जाता है कि नहीं मुझे रोज नहीं नहीं चीज़े चाहिए तब लेके जाऊंगा तो यह का हाफी फरक पड़ता है आज कल के और तब के जमाने में मेरे क्या क्या होता है कि रात में तीनों बच्चों के साथ मिल करके डिसाइड करना पड़ता है कि सुबह टिफिन में क्या बनाएं क्या ले जाएं तो उन लोग जो बोलते हैं फिर वही उसी जाप से मुझे ने तो पूरा के पूरा टिफिन वैसा ही वापस आ जाता और जरा सा एक बाइड भी नहीं खाते तो मुझे लगता है कि जादा तर माओं के साथ ये प्रॉब्लम होती ही है और उसके बाद फिर जब बच्चों को स्कूल भेज़ दिया फिर मैंने चाहे यहां पे चड़ाए क्योंकि हस्बेंड की शॉप के जाने का टाइम हो जाता है और आज कल विंटर में बच्चों के स्कूल के टाइमिंग भी काफी चेंज हो गई है तो उसी साथ से फिर मैनेज करना पड़ता है और आज हस्बेंड को दूँगी रात में जो चिकेन स्टू बनाया था वो और पराठा तो जादा तर जब मैं ग्रेवी इस टाइब से बनाती हूँ तो वो सुबह इनको ब्रेकफास्ट में जरूर दे देती हूँ और वो शौक से खाब लेते हैं उसके बाद फिर मैंने यहाँ पर बच्चों के युनिफार्म उसको आइरन किया क्योंकि कल जो है वो हाउस ड्रेस है तो उसी हिसाब से फिर मैं आइरन करके पहले ही रख देती हूँ बच्चों के युनिफार्म तो फिरिंट सारे काम में एक काम मुझे यह बहुत खराब लग था आइरन करना तो जादे तर आइरन में बाहर से करवा लेती हूँ लेकिन बच्चों के जो डेली के कपड़े होते हैं जैसे युनिफार्म हैं और भी थोड़े बहुत छोटे-छोटे से कपड़े होते हैं वो मैं घर पे ही कर लेती हूँ बाकि जितने भी हस्वेंड के हैं सब बाहर से करवाती हूँ तो ये निक्स डे मॉर्निंग की क्लीप है और आज मैं बच्चों को लेंच में दे रही हूँ तो बच्चों ने पहले ही कह दिया था कि मम्मा कल मैं फ्राइड रैड्स ले जाओंगा तो मैंने का चलो भाईया आज कल तुम ही लोग की सही है तो फिर इन लोग को मैंने फ्राइड रैड्स दिया और वो बहुत शौक से खाते हैं तो भी ये लगता है कि चलो सही है तो आज सुबा सुबा अरमान रेडी हो रहे हैं स्कूल जाने के लिए और यूनिफॉर्म नहीं पहने हैं सिविल ड्रेस में जा रहे हैं तो आज इनका बर्डे है 6 दिसंबर है तो बहुत जादा स्टैलिस्ट हो के जा रहे हैं और बहुत जादा खूश है मैंने का चलो ठीक है और बहुत सारी चीज़े ले जा रहे हैं बच्चों को अपने बर्डे आने का बहुत जादा बेसबरी से वेट रहता है एक दो मैना पहले से वेट करने लगते कि ममा मेरा इस टाइम आएगा बर्डे क्या करेंगी और इस टाइम आएगा तो यह करेंगी तो बहुत जादा एकसाइट रहते हैं अपने बच्चे जो होत ती दुबारा फिर से चेंज करके बनाई जा रही है अब देखिए फाइनल लूक इसका कैसा आता है और नीचे से मिठ्टू को आज उपर ही बुला लिया बहुत देर से आवाद दे रहा था मैं मिठ्टू बेटे मिठ्टू बेटे तो यहां पर काम भी चल ला था तो मैंने का धूप उपर अच्छी आ रही है इसको उपर ही बुला लेते हैं और इसका जो पिंझड़ा है वो खराब हो गया था तो इसको भी मैंने पेंट कर दिया तो और कोई कलर था नहीं इस टाइम पे ज़्यादा तो फिर मैंने यहां पर इसको जो पिंझड़ा था न वो पूरा ब्लैक कर दिया अभी मिठू माराज बहुत खुश है उनको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं कि उनका पिंजड़ा ना पेंट करा जा रहा है और उनको शयद ये बलैक कलर बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है तो उसके बाद इतना अपसेट हो गए किसी से बात नहीं कि बिल्कुल चुप हो गए ना कुछ खाया ना पिया और बहुत देर बाद जाके नौर्मल हुआ है वहना ये बोलता ही रहता है मिठू बेटे मिठू बेटे और सबका नाम लेता है और सबको बुलाता है और हजबन भी लगे हैं या पर जोड़ शोड़ से तयारी करवाने में तो वो भी सब काम वही करवा रहे हैं और आज इना इतने मंकी आये थे इतने आये थे कि बताई नहीं सकती बहुत जादा मंकी थे चोटे उटे से बच्चे थे लेकिन बहुत जादा क्यूट लग रहे थे और उस टाइम पर जोहान ना स्कूल में था ने तो उसको जरूर दिखाते तो वीडियो बना करके उसको दिखाया तो उसको कहने लगा कि मंमा इनको पाल लीजिए ना तो मंकी कि बच्चे वाकई बहुत अच्छे लगते लेकिन हाँ बहुत जादा शेतानी भी करते हैं तो इन लोग के एक टोली आती है तो ये अकसर आती है और बहुत ज़्यादा शेतानी भी करते हैं तो ये सामने ना इनके क्या कुछ मिल गया तो ये चुपचाप खा रहा था तो ये बाहर का काम चल रहा है और हस्बेना अपने नजर के सामने ही काम करवाते हैं और बिल्कुल बारी किसी पर्फेक्ट तो जितने भी कारीगर आते हैं तो उनसे सीख के जाते हैं और बोलते कि वाकई आप जो बताते हैं बिल्कुल सही है और इस टाइम संसेट हो रहा था देखे कितना ब्यूटिफुल लग रहा था तो वही मैंने क्लिप ली तो जदे तर क्लिनिंग मैं बाहर की रात में ही करती हूँ क्यूंकि बाहर तो काम चल रहा है इसकी चार बड़ी प्याज है उनको चौप कर लिया है और दस से बारा हरे मिर्च है उनके एक दो कर लिया है यहाँ पर सौफ है और गरम मसाला है सब गुलाब के फूल है थोड़ा सा संदल है और अदरक लैसन का पेस्ट है तो इन सब चीजों को मैं ग्राइंट कर लूँगी यहाँ पर चिकन है इसको मैंने सही से वाश कर लिया है और जितना भी मसाला है जो मैंने आप लोग को दिखाया है इसको मैं पीस लूँगी लेकिन हाँ पियाज और हरा मिर्च उसको नहीं पीसना है तो यह मसाला जो है बिर्यानी का इसको मैंने पीस लिया है तो यहाँ पर मैंने भगोना इसको गैस में चड़ा दिया है और पाच चमच मैंने यहाँ पर ऑल डाल दिया है जब वो गरम हों जया है तो इसमें प्यास को फ्राइी का लेना ए और हरे मिर्श को आप इस तरह से बियानी ट्राइ किजएगा बहुत टेस्टी हुने वाली है बहुत इजी है बियानी बढ़ाना बहुत इजी रहता है और मुझे बहुत एजी लगती है इस टाइप की बिरियानी ना सब लोग बहुत शौक से खाते हैं और मेरे घर के बच्चे तो बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं तो यहाँ पर मैंने अच्छे से प्यास जो है इसको फ्राई कर लिया है और इसी में मैंने हरे मिर्च भी डाल लिये हैं तो दस से बारा हरे मिर्च आप डाल लीजेगा तो जादा बेटर रहेगा एक का हाफ आफ करके और उसके बाद जो मैंने यहाँ पर मसाला बिर्यानी के पीसा था उसको भी मिक्स कर लूँगी और अच्छे से भून लूँगी अच्छा जब आपको कोई चीज नहीं आती तो यह टास्क ना बहुत मुश्किल लगता है कि यह मैं कैसे कर लूँगी और जब आप सीक लेते हैं आपको आज आती वो चीज़ तो बहुत एजी लगती है तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था जब मुझे नौनवेज बनाना नहीं आता था और बिर्यानी बनानी नहीं आती तो ये लगता था कि ये बिर्यानी बनाने तो एक बहुत मुश्किल डास्क है और ये लोग कैसे बना लेते हैं लेकिन अब मुझे जब से आ गई तो ये बहुत सिंपिल लगती है और दाल चावल सबसे ज़ादा मुझे एजी ये बिर्यानी नौन्वेज लगता है बनाना और मुझे बहुत अच्छा लगता है अच्छा उसके बाद मिलाना है इसमें रेट चिली पौडर और नमक और उसके बाद अच्छे से मसाला जब फ्राई हो जाए तो इसमें चिकन डाल देना है और चिकन जब अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसमें two table spoon तक chicken masala डाल देना है. चिपन मसाला आप डालेंगे ना तो आपके इसका जो chicken है ना, इसका टेस्टे बी बढ़ जायेगा और बीरियानी बहुत टेस्टी होगी. जब यह अच्छे सब तैयार हो जा तो इसमें last में चावल डाल देना है. यहाँ पर मैंने बास्मती चावल लिया है तो यह भीगोया है मैंने सिव आदा घंटा और बास्मती कम भीगता है और सेला चावल आप जब लें तो इसको तीन घंटे लगते हैं भीगने में और सेला चावल में पानी भी जादा डलता है लेकिन बास्मती में पानी कम डलता है तो इस हिसाब से आप पानी डालिएगा और चावल भीगोईएगा भी तो बहुत सारे लोग तो यहाँ पर चावल बॉइल करके बनाते हैं लेकिन मैं चावल बॉइल नहीं करती, चावल मैं भीगोगे बनाती हूँ और जब चावल साही से इसमें बॉइल होने लगे तो इसमें एक लेमन काट करके डाल देना है और उसको तेज फ्लेम में बनाना है जब यह अच्छे से हो जाए तो इसमें कलर फूट कलर आप डाल दीजिए और यह देखिए टेस्टी रेसिपी बन के बियानी तयार और आप लोग इस तरह से ट्राई कीजेगा आई होप आप लोग को यह बियानी बहुत पसंद आने वाली है और यह देखिए इसका फाइनल लुक और अब आया है रायते की बारी तो मैं यहां पर रायते बहुत सिंपल बनाती हूँ लेकिन सबको बहुत जादा पसंद आता है तो मैं यह लेती हूँ थोड़ी सी धनिया लेती हूँ तीन-चार हरे मिर्च लेती हूँ थोड़ा सा जीरा लेती हूँ और तीन-चार जवे लैसुन के और दही में सब में मिक्स कर लेती हूँ और ये इसमें मुझे दही में मिला देना है अब दही में अच्छे से फेट लीजे उसके बाद काला नमक डालिए हलकी से अगर आपको बहुत जादा तीखा लगे तो थोड़ी सी पिशी शुगर डाल लीजे और इसमें पानी अपनी हिसाफ से मिला लीजे तो ये रायता जो है ना बहुत जादा टेस्टी होने वाला है तो फ्रेंड्स ये रहा मेरा बिरियानी और रायते की फुल रेसिपी आई होप आप लोग को पसंद आया होगा और मेरी स्टाइल से आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजेगा और सब को बहुत पसंद आने वाले है जब अच्छा लगे तो प्लीज इसमें कॉमेंट में ज़रूर मुझे बताएगा तर तो उपर करो और उसके बाद अर्मान केया यहां पर बर्डे केक यहां पर कट हुआ और बहुत अच्छा लगा अब हम लोग ज़्यादतर बहर नहीं बुलाते हैं घर-घर में सेलिबरेट कर लेते हैं और बच्चों का भी मन लगता है कि यह सही है कि चलो घर में ही celebrate कर लेते हैं और next morning फिर वही काम स्टार्ट हो गया काम अभी चल रहा है क्यूंकि टाइम लगता है न पी ओपी में फिर डिजाइन बनाना और यह बहुत ज़ादा महीन वाला काम होता है तो इसको देख वेके बनाना पड़ता है एक बार तो डिजाइन पुरी खराब हो गई फिर दुबारा रिपीट की गई और यहां पर अब ग्रे करर की पेंटिंग हो रही है तो चलिए फ्रेंड्स इस व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ आई होप आप लोग को यह व्लॉग पसंद आया होगा अगर पसंद आयो तो प्लीज लाइक शेयर और चैनल को मेरे सबस्क्राइब कीजेगा नेक्स्ट व्लॉग में इंशाला जल्दी मुलाकात होती तब तक लिए अपने खायल रखेगा अलाफीज बाई बाई